स्पेशल रिपोर्ट में आपका स्वागत है साई बाबा फिलाल जेल में बंध है उन्हें मई दो हजार शौदा में नक्षलियों के साथ कति समन्द के आरोप में गिरपतार किया गया था गिरपतारी से पहले वीज़र से चलने वाले प्रोफेसर साई बाबा दिल्ली विश्वा विद्याले के रामलाल आनन्द कॉलेज में अंगरेज जी पड़ाते थे बॉंबे हाई कोट की नाकपूर पीट ने मावादियों से कथी समन्द मामले में दिल्ली विश्व विद्याले के पूर्व प्रोफेसर जी एन साई बाबा और पाच अन्यों को बरिकर दिया ये फैसला मुंबई उचन्याले की नाकपूर खंड़पीट ने मंगलवार को दिया है इस मामले में घड़शी रोली कोट ने 2017 में साई बाबा और अन्यों को दोशी करार दिया था इसके बाद से ये सब ही जेल में बंध है इन छे लोगों में से एक पांडो नरोटे की मोथ हो चुकी है नकशलियों से कनेक्शन मामले में 2014 में हुई थी गिरपतारी साई बाबा फिलाल जेल में बंध है उन्हें मही 2014 में नकशलियों के साथ कथी समन्त के आरोप में गिरपतार किया गया था गिरपतारी से पहले विल्चियर से चलने वाले प्रोफेसर साई बाबा दिल्ली विश्व विद्याले के रामलाल आनन कॉलेज में अंग्रेजी पढ़ाते थे जवारलाल नेरू विश्व विद्याले के चात्र हेम मिश्रा की गिरपतारी के बाद साई बाबा पर शिकन्जा कसा गया था हेम ने जांच एजन्सियों के सामने दावा किया था कि वह चतिसगर के अबुज मार के जंगलों में चिपे एक नक्षलियों और प्रोफेसर के बीश एक कुरियर के रूप में काम कर रहे थे जी एन साई बाबा नब्य प्रतिशर शारेडी क्रूप से असक्षम है उन्हें गयर कानूनी गतिवी धी अधिनियम के तहे दोशी ठेर आया गया था और आज जीवन कारावास की सजा सुनाई गई थी वर ते शिद्ध जाले नहीं निजी अधि बाकी आरोपीन कडूनीं ज्यो मुद्धिमाल वागे रेजुपार बिढाला ते काईद्या प्रमाणे शिद्ध जाले नहीं या कार्ना मोळे शग्ण आरोपीन्नाट्यानि मिर्दोश शोटका चे या आधि जे निर्णाई जाला तो मुक्षेता सैंक्षन चे आधारावर होता, वेरिट वर तेचा मदे काई उल्लेक न होता, आणि यहाँ वेड़ेस जमा सुप्रिम कोर्टा ने आपकड़े हाई कोटाला पाठावला, यहाँ मदे सैंक्षन आणि इतर जमुद्या है, वेरिट वर त्या सग्डान वर निर् देख जिले कि तुम्ही लेखी अर्द करा, तो आमी लेखी अर्द करना रहो, आणि क्यान अंतर जजमेंट ची कौपी बेटल्या वर, बग पुर्टा निर्दाई शासन घेट देचा माजनाव एडवोकेट हरिशल लिंगायत, आज कोटा नी एक दशक, एक डेकेड जुन जे आहे प्रकरन, जी अन साही बाबा जो 90 परसंट डिसेबल्ड परसंट आहे, तेला आज दोशमुक्त के लेला आहे, टेरर काईदान अंतर गत तेनीच दहा वर्ष काड़ा, दहा वर्ष काड़ लेले आहे, कारा गुरुआत, अनि खुब बेदना श्रहन के लेले आहे, आ आज ते उल्मानिया उच्छे नाहे लेला तेलना निर्दोश मुक्तता दिले लिया है, आजर के होता, जे अन साही बाबा वर विरुद्द जे एक एबिडेंस होता, इलेक्ट्रोनिक एबिडेंस, तेला तेनी फॉर्ज के लेला आहे, जे आपला सीजर होता, तेन्चा प्रॉपरली कोटा असा तेनली निर्ने दिले लेला है, जे डिजिटल एविडेंस प्रूब करने ऐसा जे प्रोसीजर असते ते प्रोसीजर फॉलो के लेला नहीं, तेन्चा ता आरेस्ट डाउट पूल होता है केस मदे, आरेस्ट एक विटनेस होता तेया मदे कि जैने सामले में पाचन्य को भी सजा सुनाई गई थी, जिनको मंगलवार को उच्छने आले ने बढ़ी कर दिया था, उच्छने आले का निर्ने होने के बाद इस पर सगीती की मांग प्रति पक्षद द्वारा की गई है, जिस पर लिखी तर्जव मांगा गया है, जिसका निर्ने सरकार करेगी, ऐसा भी हवाला अधिवक्ता द्वारा दिया गया, नमस्कार, WKB News के स्पेशल रिपोर्ट में आपका स्वागत है, साई बाबा फिलाल जेल में बंध है, उन्हें मई 2016 में नक्षलियों के साथ कति समन्द के आरोप में गिरपतार किया गया था, गिरपतारी स से पहले वील्चर से चलने वाले प्रोफेसर साई बाबा दिल्ली विश्व विद्धाले के रामलाल आनन्द कॉलेज में अंग्रेजी पड़ाते थे, बंबे हाइ कोट की नाकपुर पीट ने मावादियों से कति समन्द मामले में दिल्ली विश्व विद्धाले के परशी करार दिया था इसके बाद से ये सब ही जेल में बंध है इन छे लोगों में से एक पांडो नरोटे की मोथ हो चुकी है नक्षलियों से कनेक्शन मामले में 2014 में हुई थी गिरपतारी साई बाबा फिलाल जेल में बंध है उन्हें मई 2014 में नक्षलियों के साथ कथी थे अरोप में गिरपतार के आ गया था घिरपतारी से पहले विलचेर से चलने वाले प्रोफेसर साई बाबा दिल्ली वीश्व विद्याल के रामलाल आनन्द कॉलेज में अंगरेजी पढ़ाते थे जवारलाल नेरू विश्व विद्याले के चात्र हेम मिश्रा की गिरपतारी के बाद साई बाबा पर शिकन्जा कसा गया था हेम ने जांच एजंसियों के सामने दावा किया था कि वह चतिस गड़ के अबुज मार के जंगलों में चिपे एक नक्षलियों और प्रोफेसर के बीच एक कुरियर के रूप में काम कर रहे थ और आज इवन कारावास की सजा सुनाई गई थी। आज आरोपिन्ना चानी मेर्दोश सुठका के या अधी जे निर्णाय जाला होता तो मुक्षेता सैंक्षन चे आधारावर होता मेरिट वर तेचा मदे काई उल्लेखना होता आणी यहां वेड़ेस जेमा सुप्रिम कोर्टा ने आपकड़े हाय कोर्टाला पाठावला चा म कोटा ने आमाला निर्देख जिले कि तुम्हीं लेखी अर्दा करा त्यामी लेखी अर्दा करना रहो आणी क्यान अंतर जज्मेंट ची कौपी बेटल्यावर बग पुर्टा निर्दाई शासन घेज देचा माजनाव एडवोकेट हरिशल लिंगायत आज कोटा नी एक तर्गत तेनीच दहा वर्श काड़ा दहा वर्श काड़ लेले आहे कारा गुरुआत अणी खुब बेदना श्रहन के लेले आहे आज ते उल्मान्य उच्छे नायला तेलना निर्दोश मुक्तता दिले लिया है आजर के होता राउश का होता जे एन साही बाबा सेजर होता है तेंचा घरुन दाखाव लेला तेंचा परूब के लिया नाही यह प्रोपर्ली आम कोटा आता असा तैनली निर्दे ले लेला है अहो जहे डिजिटल एविडेंस प्रूब कर लेला यह ज़े प्रोसीजार असीजर पावलो के लिया नाही थे लिया खुडले केस मदे आरेस्ट एक विटनेस हसा होता त्या मदे कि जैने मंट लेला है कि अगुदर पास उन कस्टडी मदे तैना बगित लेला है इस मामले में पाच अन्य को भी सजा सुनाई गई थी जिनको मंगलवार को उचने आले ने बढ़ी कर दिया था उचने आले का निर्ने होने के बाद इस पर सगीती की मांग प्रती पक्षद्वारा की गई है जिस पर लिखी तर्जव मांगा गया है जिसका निर्ने सरकार करेगी ऐसा भी हवाला अधिवक्ता द्वारा दिया गया नमस्कार विकेविन्यूस के स्पेशल रिपोर्ट में आपका स्वागत है साई बाबा फिलाल जेल में बंध है उन्हें मई 2014 में नक्षलियों के साथ कति समन्द के आरोप में गिरपता किया गया था गिरपतारी से पहले वील्चर से चलने वाले प्रोफेसर साई बाबा दिल्ली विश्व विद्याले के रामलाल आनन्द कॉलेज में अंग्रेजी पड़ाते थे बॉंबे हाई कोट की नाकपूर पीट ने मावादियों से कथी समन मामले में दिल्ली विश्व विद्याले के पूरो प्रोफेसर जी एन साई बाबा और पाच अन्यों को बरिकर दिया ये फैसला मुंबई उचन्याले की नाकपूर खंड़पीट ने मंगलवार को दिया है इस मामले में घड़जी रोली कोट ने 2017 में साई बाबा और अन्यों को दोशी करार दिया था इसके बाद से ये सब ही जेल में बंद है इन छे लोगों में से एक पांडो नरोटे की मोथ हो चुकी है नकशलियों से कनेक्शन मामले में 2014 में हुई थी गिरपतारी साई बाबा फिलाल जेल में बंद है उन्हें मई 2014 में नकशलियों के साथ कथि समन्त के आरोप में गिरपतार किया गया था गिरपतारी से पहले विल्चियर से चलने वाले प्रोपेसर साई बाबा दिल्ली विश्व विद्याले के रामलाल आनन्द कॉलेज में अंग्रेजी पढ़ाते थे जवारलाल नेरू विश्व विद्याले के चात्र हेम मिश्वा की गिरपतारी के बाद साई बाबा पर शिकन्जा कसा गया था हेम ने जांच एजन्सियों के सामने दावा किया था कि वह चतिसगर के अबुज मार के जंगलों में छिपे एक नक्षली और प्रोफेसर के बीच एक कुरियर के रूप में काम कर रहे थे जी एन साई बाबा 90% शारेडिक रूप से असक्षम है उन्हें गयर कानूनी गतिवी धी अधिनियम के तहे दोशी ठेर आया गया था और आज जीवन कारावास की सजा सुनाई गई थी ते शित्द जाला नहीं नित मकी आरोपीन करणूनी जीव मुद्दि माल वगरे रशुप्रा भिडाला ते काई दया प्रोफेसर करना मोळे सर्च आरोपीन तेनी नीक्रिदोश खोटकाशी जै आधिनियरु शाला हुटा तो मुख्षता स्यांक्षन चे अधारावर होता मेरिट वर तेचा मदे काई उल्लेख न होता आणि यहां वेड़ेश जेमा सुप्रिम कोर्टा ने आपकड़े हाय कोर्टा ला पाठावला चामडे स्यांक्षन आणि इतर जे मुद्या है मेरिट वर त्या सग्ड़ान वर निर्दाय जाला तनी निर्देश जिलेऊ आणि चाच वेड़ेश जमा जजमेंट प्रणाउंस जाला यह कोर्टा ला आई इस टेशी माघनी के लिए के तुमों बलदेख वर त्याम लिखी ओर रहा रहा हो चैन अंतर जजमेंट चीजमेंट्टी कौपी बेटलेा वर वर औकोर्टा निर्दा और शासम घेषे घड़ेशह जमेंड़ अध्यूटेग habitat परसन आए तेला आज दोश मुक्त के लेला है टेरर काईद्यान अंतरगत तेनीच दहा वर्श काड़ा दहा वर्श काड़ लेले आए कारा गुरुआत अणि खुब बेदना श्रहन के लेले आए ना आज ते उल्मानिया उच्छे नायला तेलना निर्दोश मुक्तता दिलेल अधर के लेला है जे अपना सीजर होता तेंचा गहरूंद आखाउ लेला सीजर पूरुब के लेला आए प्रॉपरली आ माइव कोटा असा तेनली निर्मान दिले लेगा है अहों जैसे डिजिटल एविड़ंस पूरुब करने मांती इस मामले में पाच अने को भी सजा सुनाई गई थी जिन को मंगलवार को उच्चनयाले ने बढ़ि कर दिया था उच्चनयाले का निटने होने के बाद इस पर सगितिकिमांग प्रती पकुमांग प्रती पकुमांग